जो जीतना जानता है, जो हारना नहीं जानता है, मैं उस मिट्टी का बना बहुआ हूँ ठकना नहीं है इसलिए मैं कमजोरी के बात नहीं करता है यह कोशिश करता हूँ इस कौम को जलाने के लिए इस ताकत देने के लिए वो सुत्र कहने पड़ेंगे जिससे आदमी के जिन्द की मैके और जो डराए डरा डरा कर कहे यह वाली चीज़ी ले लोगा सब तुमारे दुख दूर हो जाएंगे घंटी आगले में बांद रखती लोगते ऐसे ऐसे लोग मैंने देखे हैं कि जो बताएंगे नजर दूर ठीक हो जाएगी नजर लगी भी है कुछ घर पर किया हो ठीक हो जाएगा और फैक्टरियों को आडर दे रखे यह काला दागा बनवाना तुमने दो रुपे में वहाँ बनता है सौर रुपे में एक सो एक में वो बेचते हैं फैक्टरी वाले बनाते हैं वहाँ भी उजूते पहन पहन करके उस दागी को बनाए जाता है उसको जो ट्रकों में लाद के आगे बेज दिया जाता है आदमी टीवी पर विग्या बन कर रहा है इस दागी को बांते ही एक पूरा पर्च्छा बना रखा है उसे पढ़पढ करके आदमी सोता है सच में अभी सारी समस्या दूर है किसी के समस्या दूर नहीं होती हुए उसी के समस्या दूर हुए उसके पैसे कूप बन रहे है ऐसी मुर्था की बातों में मत कर रहा है अलग ये ऐसा कहने में फायदा बहुत है मुझे भी चार पांच ऐसी बात है कहने ही चाहिए थी आप लोग लाइन को लगतर करके पैसे जमा कराते हैं पायदा इसी में लोगों को लेकिन मैं एक बात जानता हूँ अगर इस तर्दी पर बैठ गए और भगवान से अपना मन जोड़ दिया शुरू में प्रासना करने का मतलब होता है कि मैं तेरे साथ तेरे छड़नों के साथ अपने हुर्दे को जोड़ रहा हूँ अब तुझ ज अगर दिल वहां से जोड़ दिया था तर आदमी बलत में बुझा सची बात करें और हमें किसे से क्या लेना वे आप दो के मुझे मिलेगा मुझे नहीं चाहिए और भारत वैसे भी इतना कमजोर नहीं है भारत तो बात नहीं है यह बात याद रखना वह पहले को सचन मुझे बता रहे थे अमेरिका को किस किस का देना है तो किस किस का तरजदार है तो इंडिया का भी छटा नंबर है कि इंडिया का भी तरजदार है अमेरिका अनुपार दम है ऐसी बात नहीं है इंदुस्तान में बहुत दम है तो में निविदन करना जाओंगा सभी से, ये डर अटाई ये दिमाग से, विश्वास रखो, किसी के और के करने से कुछ नहीं होगा, जो होगा तो आपके करने से होगा, ये गर में हम लोग गई ले थे तो बढ़ा सुंदर घर नया उनया उन्होंने बनाया, बाहर उन्होंन में एक टायर लटकाया हुआ था उसके को, मैंने का ये क्या है, वो तो नजर पे लिए लगा रखा, नजर न लगे, मैंने का टायर में तो बहुत दम है, बोरी नजर रोके बैठा, एक अकेला टायर, खोड़ी देर के बाद उसकी बहु आई, बोले मेरे बेटे को आशिरव कोई नजर वजर न लगे, मैंने का एक छोटा टायर इसके लिए भी लाखा, बोले आप कैसी बाद करते हैं, मैंने का छोटा बिल जाता है, बच्चों के गाड़ी का हो, या उससे भी छोटना हो, खिलो ओने वाले टायर, लगाओ गले, जब इतने बड़े घर की नजर को र प्राशना करने के बाद, सुभे पूजा करने के बाद, दिया जो जलाते हो, उस दिये पर हाथ लगा कर दे, या अर्दिवाला दिया हो, और इसके बाद अपने पोते के सिर पे हाथ रखना, और कहना हो, भगवान मेरा बच्चा तेरी पना में है, कृपा का हाथ रखना मेरे खांदान का नाम उचा करे और तेरा नाम इसकी जबान पर बसे मैंने का इतने से जो कुछ हो जाएगा दुनिया में कोई को कर सकता माओं के आशिरवाद कम होते हैं लेकिन द्रहाने बले हैं कोई टायर लटका रहा है और जो कमजोर कौम होती है या फिर जिस देश में डव्लम्मेंट अभी शुरू हुई है लेकिन डव्लम्मेंट पूरे नहीं हो पाई महां ये चीजें बहुत जाद है वेंकोग में में गया, इंडोनेशिया में में गया और महां तो किसी के अंदर अनुवान जी, किसी के अंदर दुरुगाजीर, किसी के अंदर पता नहीं एक के अंदर तो भीम आया वा था भीम अर्जन तक आते हैं उनके या मैंने का दुरुदर भी आता है बोले आ जाता है एक आत्मी के अंदर अनुवान जी आये हो उचल-उचल की, इदर से कुद के उतर जाये, माह से उचल के उधर जाये जो गेंदे की माला है रखी वे थी, वो खाए और ऐसे करते करते जो वो पूजा रहे थे वो जरा बजुरुब से थे लोगों ने पकड़ा पीटा उसको क्या बोलता है। पूरा ओश में होते हैं इनको, ये ध्यान डखने। और हनुमान जी इनको चुनेंगे आने के लिए। क्यों कमजोर करते हों। भगवान चुनेगा आपके हिर्वे को। जब आप शान्त होते हैं, तो आपकी हिर्वे में जब वो बोलता है। आपसे बड़े-बड़े काम करवाता है, आपको लाइक बनाता है। ये उच्छल-कोद से बचोगा, हमें मारने वाला कोई और नहीं हमारे मारने हैं। ये ही हमें कमजोर कर रहे हैं। इतने इतने तरह की चीज़ें करने वाले जोड़ीं से बचिए बगवान का नाम जबना शुकर नियम अपने बनाओ तो जिन्दगी को मजबूत बनाना है खुद के साथ कर्थोर बनना तो जिन्दगी आसान बन जाएगे खुद के साथ नरम बनोगे तो जिन्दगी मुश्किन नपड़ जाएगे जिसलिए अभी से अपने नियम बना लीजिए अब अबली बात से और भी ज्यान से बनाओ पंद्रह बीच दिन के लिए अमेरिका हो आईए गर में जो गाड़े अड़ी आपके उसकी बैटरी डाउन हो जाती है स्टार्ट करने लगो स्टार्ट नहीं होती है तो पिर अपने यहां हिंदुस्तान में नियम है चार भाई बुलाते हैं वो धक्का देते हैं गाड़ी स्टार्ट होती है ऐसा नहीं करते हैं जैसे European लोग है कि वो गाड़ी की बैटरी चेंज कर देते हैं, वहां से निकास के दुकान पर देके आएंगे, वहां से नहीं भी आएंगे अपने यहां तो चार भाई कटे होते हैं, धक्का देते हैं, गाड़ी स्टार्ट हो जाती है, उसके बाद स्टार्ट रहने देते हैं, थोड़ देर के बाद बैट रिचार्ट हो जाती है, रिचार्ट हो जाती है, गाड़ी चलने लग जाती है, अब इस निके में कोई याद ये बात में, कोई की बात जब सुनाता हूं, तो मेरे सुनाने का डंग ऐसा होता है, कि जिसने वो काहनी याद रहे हैं, उस से पीछे की बात पकड़ में आ जाएक। अब वो क्या बताना चाहता हूँ कि आप रोज सेर करते थे सुबह या सुबह एक्सिसाइज करते थे रोज का नियम था अब आपको कहीं बिमार पढ़ने से या ब्याशादी में जाने से पार्टियों में जाने से आपका नियम ढूट गया और आपकी बैटरी हो गई डाउन अब मौसम में ठीक नहीं रहा अब आपसे कोई कहता है कि सुबह उठ जाया करो पार्क में चला जाया करो यह समुदर किनारे सेर कर लिया करो रोज का नियम जो आपका था दो बारा चालो करो दो बार आप तयाद हो। मूर नहीं करका एक लाफ चीज छूटगे तर चूटगे पर बैटरी डाउन हो गये हैं अब बैटरी डाउन हो गये तो उसे बार किने तरीका क्या है धकका से जैसे कार स्टार्ट होती है ऐसे धक्के से आप भी अपने आपको रोज जबरदस्ती लेके जाओ पार्ष के चक्कर कटवाओ एक हफ़ता चक्कर कटवा लीजिए उसके बाद कंटिनी हो जाओगे तो रुखने वाले नहीं हो इसके थोड़ा धक्के के साथ अपने नियम जारी रखिए मन नहीं करेगा तो भी ये समझ लीजिए कि बैठी डाउन हुई है रेचार्ज करनी है लेकिन होगी धक्के के साथ तो थोड़ा अपने साथ जबरदस्ती कर लीजिए दो चार दिन साथ दिन अगर आपने कर लिया तो फिर से आप अपने नियम में आ जाएंगे इतने मजबूते से आ जाएंगे फिर नियम छूटने वाला नहीं और जो लोग नियम से जुड़ गए उनने फिर डॉक्टर के पास जाने की जूट नहीं बेमारियां उनके पास आने जाएंगे तो कार याद रहेगे बाब को कार के तीछे जो ठीछ सुनाए गई वो आप पकड़ने आ जाएंगे यहां पर लेगलर हो जाएंगे नियम पोरोग अपना लगाकार डिसिप्लन अपना कर जिन्दगी को कीमती बनाने में लगाएंगे अब अगले बात बताना चाहता हूँ अब इस से द्यान से सब्सक्राइब जिन लोगों ने आपको पालें पोस्में में अपने जिन्दगी लगाटी अपने कंदों पर बैठा कर आपको दुनिया दिखाएंगे अपने मुक्का निवाला निकाल कर आपको खिलाया अपना हिस्सा देकर आपको जिन्दगी दी खुद नहीं सोये लेकिन आपको सुलाया अपने अच्छे कपड़े नहीं पहने लेकिन अपने बच्चों को बढ़िया कपड़े पहनाये, अपना जोड-जोड के तिनका तिनका घर बना कर दिया, सुन्दर कमरा सजा कर बच्चों को दिया, खुद नहीं पढ़ पाये, अपने बच्चों को पढ़ाया उन ल교 कि पुर्बानी चोजी पुर्बानी में बहुत बड़ी पुर्बानी हैं तो उनका दिल कभी मत तोलना हो सके, उनका आशरुईद लेना लेकिन कभी कड़hrane उनके सामने मत हो जा क्योंकि माबाब की दुआओं से बढ़कर दुआ दुनिया में नहीं होते और माबाब का हाशिरवाद जिसके सिर्फ़ रहता है वो कभी दुर्भा के शाने नहीं रहे इसलिए अपने बड़ों की जितनी हो सके सेवा करो दियान रखो उनका कोई पिता सारा दिन दौड़ता है मेनत करता है अपने खाने का द्यान ने अपने सोने का द्यान ने अपने पहनने का द्यान ने किसलिए दौड़ रहे हैं अपने बच्चें के लिए दौड़ क्या सफना है उसका मेरा अपना कोई सफना है मेरे बच्चे ठीक रहें, खुश रहें, इनके काम पूरे हो जाएं, ये सैट हो जाएं, पढ़ लिख जाएं, ठीक जिकर शादियां हो जाएं, बने ही अपना घर हलक बसा ले जाकर हमें पूछें, ना पूछें, लेकर अपने फन पूरे हो जाएं, ये इच्छा होती है, कभी कमर में दर्द हो गया, कभी बेचारा वैसे बीमार रहता है, शूगर की बीमारी, ब्लिड प्रिशन, न जाने क्या-क्या, और बच्चें को पुरसद नहीं है, पूपी जी है, तो सोचिए, जो मात्री देव भाव कहा गया, पित्री देव भाव कहा गया, वो साधान बात नहीं है, वो असियत है, मा देवता है, पिता देवता है, एक मा जो अपने बच्चे के लिए करती है, अपने जिगर का खोन देकर अपने बच्चे को पालती है, अपने स्वास में से स्वास देकर उसको जन्म देती है, अपने बोजन का हिस्सा देकर उसे पालती है, अपने अंदर रख करके उसे अपने ह्रुथे की बावनाय देती है और अपने बच्ची को पालने के लिए क्या कुछ करती है सब की छुट्टी होती है और मां की छुट्टी के लिए होती डी चैनल जोब इस गंटे लगी रहती है, बिमार भी है, भुगार भी है, तो भी काम करती है, सब कहेंगे लेट जाओ, तो भी थोड़ा-थोड़ा ओठ करके, दवाई खाय करके, काम करती है, कितनी बड़ी कुरवानी असके, उसकी कुरवानी को कोई समझता है, शादी से पहले माज बेटी खूब लड़ती रहती है और शादी हो जाने के बाद फिर बेटी को समझ में आता है कि माँ किया है किसी की माँ न रहे, बेटा उतना नहीं रोता जतने की बेटी रोती है उसे लगता है that जब तक मा थी माय का था मा के कान माय का था अबतो ये माय का नहीं रहा मेरा घर खिल गया क्योंकि अबतो ये भाई भावी का धर हो गया और हम उस घर के मिहमान हो गये अबतक आते थे तो अधिकार से आते थे हम जाेंगे तो बाई बावे के गर जाए सोचिए ये रिष्टे साधान रिष्टे नहीं है बगवान चुनकर जर्म देता है माँ बाप देता है स्विकार वो करता है वो रिष्टे बनाता है और निभाने के जिम्मेदारी इंसानों को देता है कि अपने माबाप की सिवा को रहे इसलिए मैं गुदार्ण दिया करता हूँ कि जब दुनिया बनी थी भगवान ने इनसान को घर्टी पर बेजा तो बेजते समय उसको भगवान ही बताते जा रहे थे तुने सौ साल तक जीना है बहुत सारी जिम्मेदारिया करनी है अब मकान भी बनायागा जमीन जायदाद भी तेरी होगी कर्म भी अपना करेगा पहले पढ़ना पड़ेगा सुरक्षा करनी पड़ेगी खुद की बिमारियों से जूजना पड़ेगा नजारे कितने काम तेरे पास है तो उसने कहना शूब कर दिया भगवान मुझे तो कोई जानता नहीं मैं जब दर्टी पर जाओंगा तो मुझे पहचानने वाला कोई होगा बोले तु नहीं किसी को पहचाने गा लेकिन तुझे पहचानने वाले हैं वहाँ दो फरिस्ते मैंने बेंगे वो तुझे बार-बार बताएंगे हम हैं हम हैं हम हैं वो पहचान कराएंगे बोले डॉक्टर मैं बिमार पढ़ जाओंगा बोले डॉक्टर भी दो फरिस्ते होंगे वो तिरा इलाज करेंगे इसने फिर कहा कि मेरी सुरक्षा करने के लिए कोई दिन में कोई रात में चौकीदार हो बोले रात दिन के दो चौकीदार होंगे वो भी दो फरिस्ते होंगे। इसने कहा एक अकेले के लिए कितने फरिस्त होंगे। ये तो सैंकड़ों हो गए मेरे काम तो बहुत हैं। बहुत हैं। बहुत लिए नहीं होंगे। बहुत बहुत हैं। झाल झाल